हाय गाइस, थाली की सीरीज़ में आज मैं आपके लिए एक और थाली लेके आई हूँ जिसमें हम बना रहे हैं corn ki sabji जो बहुत टेस्टी लगती है। साथ ही में तंदूरी laccha roti, ये कॉम्बो अपने आप में एकदम परफेक्ट है। मैं आपके साथ everyday thali, festival special thali, guest आ जाए वैसी थाली, बहुत सारी थाली की रेसिपी शेयर करती रहती हूँ और वो वाली सीरीज़ आपको भी बहुत पसंद आ रही है। तो चलिए आज की सब्जी स्टार्ट करते हैं। तो दो टमाटर, दो हरी मिर्ची, अदरक और हरा धनिया का हमने डंठल वाला हिस्सा लिया है। साथ ही में दो बड़े चम्मच काजू का पाउडर हमने ले लिया है। आप चाहे तो भिगोए हुए काजू भी यहाँ पे ले सकते हो। मिक्सर जार में हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे एकदम फाइन पीस लेंगे। तो यहाँ पे हमारा बेस जो है वो तैयार हो चुका है। अब कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मच बटर डालेंगे और ये हमने एक कप फ्रोज़न वाले कॉर्न लिए हैं। कॉर्न को आप कैसे स्टोर कर सकते हो इसका वीडियो भी मेरे चैनल पे है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप ज़रूर से चेक कर लेना। बटर के साथ हम कॉर्न को दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। इससे क्या होता है ना, बटर की एक बहुत अच्छी सी कोटिंग जो है ना वो कॉर्न पे हो जाती है, जिससे सब्जी का स्वाद जो है ना वो बढ़ जाता है। ज़्यादा नहीं पकाना है, बस दो तीन मिनट भूनना है, उसके बाद इसे निकाल लेंगे। अब सेम कढ़ाई में हम दो बड़े चम्मच तेल गरम करेंगे। इसमें वन फोर चम्मच कूटे हुए खड़े मसाले, वन फोर चम्मच जीरा, फ्लेम कम करके एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच कसूरी मेथी, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और मिक्स कर लेंगे। फ्लेम यहाँ तक हमने कम ही रखी है, मसाले जल नहीं जाए इसके लिए हम इसमें वन फोर्थ कप पानी डाल देंगे। अब हम फ्लेम तेज़ कर लेंगे और तेज़ फ्लेम पे इसे एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे जब तक कि ये थिक नहीं हो जाता। हमने पहले इसमें साबु धनिया पाउडर इसलिए नहीं डाला, उससे सब्जी का कलर जो है ना वो डार्क आ जाता है, इसीलिए हम थोड़ा बाद में डालेंगे। अब जो बेस हमने बनाया ना वो डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्सर जार में जो थोड़ा सा बच जाता है उसमें हमने पानी डाला है वो डाल दिया। अब एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच वापस से हमने इसमें कसूरी मेथी डाली है और नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैंने एक चम्मच डाला है, आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक कम ज़्यादा कर सकते हो। अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इस मसाले को हमें तब तक पकाना है जब तक कि मसाला तेल ना छोड़ दे। तो आठ से दस मिनट करीब मसाले को मैंने भूना है और मसाला बिल्कुल अच्छे से पक के तैयार हो चुका है। अब हम यहाँ पे कॉर्न डाल देंगे। साथ ही में कॉर्न को मिक्स करने के बाद आपको जितनी इसमें ग्रेवी चाहिए उतना आप पानी डाल सकते हो। ये सब्ज़ी ज़्यादा ग्रेवी वाली नहीं होती इसलिए मैं कम पानी डाल रही हूँ। आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच कसूरी मेथी डाल के हमने इसे मिक्स कर लिया है। वापस से हम इसे तीन से चार मिनट पकाएंगे और ये लीजिए हमारी corn ki sabji बनके तैयार है। इसमें डालिए खूब सारा बारीक कटा हरा धनिया और मिक्स कर लीजिए। एक सीक्रेट चीज़ जो आपको डालनी है वो है इसमें वन फोर चम्मच आप चीनी डाल दीजिए। चीनी से इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है और बस कवर करके इसे छोड़ देंगे। सब्जी हमारी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब हम बनाते हैं laccha roti. उसके लिए आपको क्या करना है, नॉर्मली जो आप रोटी के लिए आटा लगा के रखते हो ना वही आटे की लोई लेनी है, थोड़ी सी मोटी लोई लेनी है।
और उसको आप बेल लीजिए। फिर इस पर आप घी लगा लीजिए और सूखा आटा। सूखा आटा क्यों लगाता है? ताकि लेयर्स जो है वो आपस में चिपके नहीं। अब इसे फ़ैन की तरह हम फोल्ड कर लेंगे और स्ट्रेच करेंगे। जितना अच्छे से स्ट्रेच करोगे ना उतना अच्छा है। और अंदर की तरफ इसे रोल करके टक कर देंगे और इस लोई को कम से कम आप पाँच मिनट के लिए ना छोड़ दीजिए। इससे क्या होता है ना, लेयर्स बहुत अच्छे से दिखती है। जब हम रोटी बनाते हैं, paratha बनाते हैं तो लेयर्स काफ़ी अच्छे से दिखती है। अब हम हाथों से पहले इसे फैला लेंगे। आप चाहे तो इसे हाथों की मदद से भी बेल सकते हो इस तरह से, नहीं तो आप डायरेक्ट बेलन ऐसे ऊपर की तरफ चलाइए, बस पूरा नहीं चलाना है, जस्ट ऊपर की तरफ इसे स्ट्रेच करते जाना है। और यहाँ पे हमारी रोटी बनके तैयार हो चुकी है। इस तरीके से हम दूसरी रोटी भी बना लेंगे और इन रोटियों को आप हल्के गीले कपड़े से कवर करके रख सकते हो। जब आपको सेकना हो ना तब आप सेक सकते हो, तो आपको काम थोड़ा इजी हो जाता है। कोई मेहमान आए तब भी आप बना सकते हो, तो आप बहुत ही आसानी से उन्हें ये रोटियां बना के खिला सकते हो। तवा गर्म होने रखा है हैंडल वाला। अब हम इस रोटी के एक तरफ पानी लगा देंगे। पानी क्यों? ताकि रोटी जब हम तवे पे चिपकाएं तो वो बिल्कुल अच्छे से चिपक पाए। तो आपको काफ़ी अच्छे से इस पर पानी लगाना है, कंजूसी नहीं करनी है। पर इसका मतलब ये भी नहीं है बहुत ज़्यादा पानी लगा देना, बस रोटी अच्छे से गीली हो जानी चाहिए। अभी गीली वाली साइड हमने तवे पे इस तरह से चिपका देनी है अच्छे से दबा के, ताकि वो चिपक जाए। अब फ्लेम हाई रखिए, जब तक इस पे ऊपर ऐसे बबल्स आना स्टार्ट हो जाए ना, उसके बाद हम इसे डायरेक्ट फ्लेम पे इस तरीके से घुमाते हुए सेकेंगे। आपको इसे चारों तरफ घुमाते हुए सेकना है ताकि जो रोटी है ना वो इवनली सिके, नहीं तो क्या होगा ना कहीं से जल जाएगी और कहीं से कच्ची रह जाएगी। तो आपको इस तरीके से इसे घुमाते रहना है। तो कोशिश कीजिए हल्का तवा होना वो लीजिए ताकि आपके हाथ में दर्द नहीं हो, वरना अगर तवे का हैंडल भारी होता है, तवा भारी होता है ना, तो इस तरीके से घुमाते हुए हाथों में दर्द भी हो जाता है कई बार। तो वो बात आपको ध्यान रखनी है। रोटी जब अच्छे से सिक जाए तो इस तरीके का पलटा ले लीजिए और रोटी को निकाल लीजिए। और बहुत ही आसानी से ये है ना निकल जाती है, आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है। और बस अब आप इसे चाहे तो घी या बटर लगा के सर्व कर सकते हो या फिर आप इसे ऐसे ही इंजॉय कर सकते हो। ये ऐसे भी बहुत टेस्टी लगती है। इस तरीके से आप नैपकिन लीजिए, उसे हाथ में ऐसे क्रश कर दीजिए। इस तरीके से होटल वाले भी ऐसे ही क्रश करके देते हैं ना। अब ऊपर से आप घी लगा दीजिए या बटर लगा दीजिए या फिर ऐसे ही इसे सर्व कर दीजिए। मैंने थोड़ा सा हरा धनिया भी ऊपर डाल दिया ताकि ये दिखने में और टेस्टी लगे। तो ये थी मेरी आज की थाली। I hope आपको पसंद आई होगी। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।